इस संसारिक सफर में आप एक जगह से किसी और जगह में जा रहे हैं, मेट्रो में जा रहे हैं, ट्रेन में जा रहे हैं, क्या बोलते हैं उसको, चावड़ी बाजार में शॉपिंग कर रहे हैं, चांदनी चौक में, पहाड़गंज में, ये जो मेरे ससुर जी के साथ हुआ था पहाड़गंज में ही हुआ था। भीड़ भाड़ के इलाके में इस संसार के सफर में, you know, जब हम एक जगह से दूसरे जगह चलते फिरते हैं, जब बुरे लोग हमारे आसपास होते हैं, हमको पता नहीं चलता हमारे साथ गलत हो जाता है, क्योंकि भीड़ में बुरे लोग भी हैं, अधर्मी लोग भी हैं, जो खुदा का भय नहीं मानते हैं, उस प्रकार के लोग होते हैं। ये तो है पूरी दुनिया की बात मैं कर रहा हूं, लेकिन विश्वास में आने के बाद, यीशु मसीह को मानने के बाद, प्रभु यीशु मसीह का नाम लेकर लगातार चर्च में आना शुरू कर दिया, उसके बाद भी मेरे प्रियो हम हैं तो इसी दुनिया में। और जिस प्रकार हमारे संसार के सफर में हमारे साथ बुरे लोग बुराई कर जाते हैं, उसी प्रकार हमारे मसीही जीवन में भी, हमारे मसीही जीवन में भी हम ऐसे लोगों से ही घिरे हुए हैं बहुत बार, क्योंकि हम रहते ही इसी दुनिया में ही हैं। और मसीही चाल में, मसीही सफर में, क्रिश्चियन लाइफ के अंदर भी ऐसे लोग हैं जो बुरे लोग हैं, जो हमें विश्वास से भटका सकते हैं, जो हमें प्रभु से अलग लेके जा सकते हैं, जो हम यीशु मसीह पे विश्वास करते हैं तो वो इस बात का विरोध करेंगे। और यहूदा जो इस पत्री को लिखता है वो इस बात में ऐसे अधर्मी लोगों, यहां पे मैं आज का जो शीर्षक है, बुरे खतरनाक लोगों से दूर रहो। मैंने मैंने बहुत लंबी चौड़ी बात की कि आपका फोन, आपका वॉलेट, आपके सोने की चेन चोरी हो सकती है, इन लोगों से बच के रहो। लेकिन और ज्यादा जरूरी है कि जो आपकी आत्माओं को जो प्रभु से दूर कर सकते हैं, जो लोग आपके ध्यान को क्रूस से हटाकर, प्रभु से हटाकर, जो लोग संसार की ओर लेके जाना चाहते हैं, जो सत्य से आपका मन हटाकर झूठ की तरफ आपके आपके मन को लेके जाना चाहते हैं, ऐसे लोगों से सावधान रहो। हम कितने सतर्क रहते हैं उन लोगों से जो हमारे हमारे बटुए को चुरा सकते हैं। हमें कितना ज्यादा सतर्क रहना होगा उन लोगों से जो हमें प्रभु के रास्ते से दूर कर सकते हैं। मेरे प्रियो, परमेश्वर ने आपको अपने लहू से खरीदा है। यीशु मसीह क्रूस पे मारा गया आपके अधर्म के कामों के लिए, और उसने आपको चुन लिया, आपके पाप क्षमा कर दिए, उसने आपको अपना मंदिर बना लिया, उसने आपको अपनी निज प्रजा बनाया है। You are mine, I have called, मैं तो मैंने तुमको नाम से बुलाया है, तुम मेरे हो, वो कहता है। मैं तुम्हें सुंदर बना रहा हूं, मैं तुम्हारे अंदर की त्रुटियां निकाल रहा हूं, मैं तुम्हें सिद्ध कर रहा हूं, और मैं तुम्हें स्वर्ग में अपने साथ अनंत काल तक तुम मेरे साथ रहोगे। हमारा प्रभु के साथ एक संबंध है जो कोई तोड़ नहीं सकता। प्रभु ने हमें चुना है ताकि हम उसकी उपासना करें, ताकि हम उसकी खोज करें, ताकि उसकी महिमा मेरे दिल का सबसे बड़ा, आ, मेरे मेरे दिल की सबसे बड़ी उमंग होनी चाहिए। मैं मेरे प्रभु के साथ जीना चाहता हूं, मैं इस धरती पर मेरे प्रभु के लिए मैं जीना चाहता हूं, क्योंकि वचन में लिखा है तुम इस संसार में हो लेकिन तुम इस संसार के नहीं हो। और हमारे मसीही जीवन में, हमारी मसीही चाल में हमें गिराने वाले, पीछे खींचने वाले और हमारा रास्ता हमें दूसरे रास्ते पर चलाने वाले ऐसे लोग हमारे इर्द गिर्द रहते हैं। जैसे हमको पता नहीं चलता कौन हमारा बटुआ कब मार जाए, उसी प्रकार हमें नहीं पता रहता। अगर हम ध्यान नहीं देंगे, हम अपने रास्ते से भटक सकते हैं, हम कमजोर हो सकते हैं अपने मसीही चाल में। इसलिए पौलुस अपनी पत्री पे पत्री पे पत्री पे नया नियम भरा पड़ा इस बात से, विश्वास में बढ़ो, वृद्धि होनी चाहिए तुम्हारे विश्वास में। अपने विश्वास की हिफाजत करो, अपने विश्वास की रक्षा करो, अपने विश्वास की कद्र करो, क्योंकि यीशु तुम्हारे लिए क्रूस पे मारा गया, तुम्हारे गंदे कामों के लिए, तुम्हारे अधर्म के कामों के लिए। यीशु मसीह ने तुम्हारे जो पाप को अपने ऊपर ले लिया, तुम्हारे श्राप को अपने ऊपर लेकर खुद श्रापित हो गया ये मसीह। और जो तुम्हें नरक में झोंक सकता है शैतान, उसने उसे नरक में जाने का रास्ता खोल दिया। यीशु मसीह ने, यीशु मसीह ने शैतान को सदा के लिए हरा दिया। इसलिए सुसमाचार हमें अपने आप को प्रतिदिन याद दिलाना है, मैं कौन हूं? मैं यीशु मसीह के अनुग्रह से, परमेश्वर के अनुग्रह से, यीशु की कुर्बानी के द्वारा बचाया गया उसका पुत्र हूं। अगर वो कुर्बानी ना देता हम मृत्यु में होते। अगर यीशु क्रूस पर अपना बलिदान ना देता हम अपने पापों में दबे हुए होते, कोई हमें निकाल नहीं पाता। ऐसे लोग तो होते और आते और आए हैं जो हमें पापी हैं करके दोष हमारे ऊपर लगा देते, लेकिन पापियों को बचाने वाला कौन है? यीशु मसीह। मेरे प्रियो, उसने आपको पाप से बचाया है और उसने आपको एक जिम्मेदारी सौंपी है, become like me in this life. तुम अपने जीवन में मेरे जैसे बनो, पवित्र बनो, जैसा तुम्हारा बुलाने वाला, तुम्हारा चुनने वाला पिता पवित्र है। पाप से नफरत रखो। यहूदा, अगले हफ्ते बताऊंगा, यहूदा कहता है ऐसे अधर्मी, अनगॉडली, खुदा का भय ना मानने वालों के कपड़ों तक भी, तुम कपड़े को भी हाथ मत लगाना, कपड़ों के, कपड़ों के कोने तक को तुम छूना मत ऐसे लोगों के जो खुदा का ठट्ठा करते हैं, जो मजाक उड़ाते हैं, जो खुदा का भय नहीं मानते, जो तुम्हारे विश्वास पर हंसते हैं। धन्य है वो मनुष्य जो पापियों के मार्ग में ना खड़ा होता, ना बैठता, ना ठट्ठे ठट्ठा करने वालों की बैठक में जो बैठता है। धन्य है वो मनुष्य।
इसलिए बहुत बहुत जरूरी है कि आप अपनी संगति पर ध्यान दीजिए। ये स-, इस संसार में गॉड लवर्स हैं और सेल्फ लवर्स हैं। इस संसार में परमेश्वर को प्यार करने वाले भरे पड़े हैं, कुछ आई मीन बहुत भरे पड़े नहीं हैं, लेकिन बहुत हैं इस संसार में जो परमेश्वर से प्रेम करते हैं, और भरे पड़े हैं ऐसे लोग जो स्वयं अपने आप से प्रेम करते हैं।
इस संसार में ऐसे भी हैं जो परमेश्वर से नफरत करते हैं, self lovers and God haters. अपने आप से प्रेम करते हैं, अपनी इच्छाओं से प्रेम करते हैं, अपनी मनमर्जियों से प्रेम करते हैं, अपने सपनों, इरादों, अपनी योजनाओं से प्रेम करते हैं, लेकिन परमेश्वर से घृणा करते हैं। और यही हैं जो लोग जो परमेश्वर से घृणा करते हैं और अपने आप से प्रेम करते हैं, वही लोग हैं जो अधर्मी लोग हैं, जो खतरनाक लोग हैं, जो अनगॉडली लोग हैं, जिनसे आपको बच के रहना है। जानते हैं पास्टर जी, हम इस बात को जानते हैं, हम इस बात को अच्छे से जानते हैं कि हमें गलत लोगों से नहीं मिलना चाहिए, हमें उनके, उनके कहे में नहीं चलना चाहिए, हम तो इस बात को जानते हैं। तो मैं आज कोई नई बात प्रचार नहीं कर रहा हूं, मैं उसी बात का प्रचार कर रहा हूं जो बात आप जानते हो, लेकिन आपको उस बात को याद करवाना मेरी जिम्मेदारी है। यहूदा भी इस पत्री में यही लिखता है पांचवें पद में। आप ध्यान से अपनी बाइबल में देखिए, मैं चाहूंगा कि सब लोग, वचन में शक्ति है तो इसलिए सब लोग वचन को पढ़ें जब मैं वचन आपको उसका हवाला देता हूं। पांच में क्या लिखा है? अब मैं तुम्हें, सब लोग मेरे साथ पढ़ें, वन टू थ्री पढ़िए। अब मैं तुम्हें याद दिलाना चाहता हूं, यद्यपि तुम सब बातों को पहले से ही जानते हो। इधर देखो सारे, आप जानते हो जो बात मैं आज प्रचार करने वाला हूं, आप जानते हो। वचन क्या कहता है? हम तुम्हें याद दिलाना चाहते हैं, तुम जानते तो हो, पर फिर क्यों है तुम्हारी संगति गड़बड़? क्यों तुम अपने विश्वास में पीछे हो रहे हो? क्यों तुम अपने भरोसे में नीचे हो रहे हो? तुमने सुना था सुसमाचार, पंद्रह सालों से सुसमाचार सुनते आ रहे हो। हर संडे यीशु मसीह का नाम ही लिया जाता है, यीशु मसीह के का वचन ही प्रचार किया जाता है, तो क्यों हो वहां पर जहां हो? क्यों? क्योंकि तुम जिम्मेदार नहीं हो अपने आत्मिक जीवन में। वो भी यही कह रहा है, तुम जिन बातों को जानते हो मैं तुम्हें उन बातों को याद दिलाना चाहता हूं। और आज मेरे प्रियो, आपको भी इस बात को अपने आप को याद दिलाना है कि जो अधर्मी लोग हैं उनका न्याय होगा, परमेश्वर उनका न्याय करेगा। अधर्मी लोग, खतरनाक लोग जो परमेश्वर को आप भय नहीं मानते और जो दूसरों को विश्वास से भटका देते, मेरे प्रियो, ऐसे लोगों का बड़ा भयंकर न्याय आने वाले दिनों में होने वाला है। कैसे पता? चौदह और पंद्रह में हम इस बात को देखते हैं। चौदह और पंद्रह में हनोक ने भी, जो आदम से सातवीं पीढ़ी में था, उनके विषय में, उनके मतलब जो खुद, जो, जो लोग अधर्मी हैं उनके विषय में ये भविष्यवाणी की। पढ़ो आगे, क्या भविष्यवाणी की? देखो प्रभु अपने लाखों पवित्र जनों के साथ आया कि सबका न्याय करे। जोर से पढ़ो, और सब भक्तिहीनों को उन सब के अभक्ति के काम जो उन्होंने भक्तिहीन होकर किए, और उन सब कठोर बातों के विषय में जो भक्तिहीन पापियों ने उसके विरोध में कही हैं, दोषी ठहराए। मेरे प्रियो, प्रभु आने वाला है।
ये बच्चों को सिखाने वाली मनगढ़ंत कहानी नहीं है। प्रभु सत्य है, वापस आने वाला है और आने के बाद प्रभु न्याय करेगा इस संसार का। सबसे पहले वो न्याय करेगा लीडरों का, पास्टर्स का। इसीलिए याकूब की पत्री में चौथे अध्याय में लिखा हुआ है, सब लोग उपदेशक मत बनो, सब लोग प्रचारक मत बनो, सब लोग वचन यहाँ पे खड़े होकर सब लोग वचन लेने की कामना मत करो, मैं पास्टर बनूंगा, मैं वचन प्रचार। सबसे सबसे पहले और भयंकर और कठोर न्याय परमेश्वर हम लोगों का करेगा जो यहाँ वचन बोलते हैं। दूसरा, फिर ऐसे भी लिखा है, वो अपने घराने से न्याय शुरू करेगा, मतलब कलीसिया से, अपने लोगों से जो विश्वास करते हैं उनका न्याय होगा। और उसके बाद उसके न्याय में सब लोग कवर हैं, अधर्मी लोग भी जो उस, उसको नहीं मानते, नहीं जानते, विश्वास नहीं करते, उसका मजाक उड़ाते, जो नास्तिक हैं, जो जानते तो हैं कि प्रभु है लेकिन फिर भी उसका डर नहीं मानते, प्रभु सबका न्याय करेगा। लिखा है प्रभु जीवितों और मृतकों तक का न्याय करेगा, जो मर चुके हैं। दुनिया की कायनात जब से शुरू हुई तब से लेके जब प्रभु आएगा तब तक जो लोग मर चुके होंगे वो सब जीवित किए जाएंगे और उनका न्याय होगा। और प्रभु के सिंहासन के सामने सबको खड़े होना है, इसलिए न्याय होगा। खतरनाक लोगों से बच के रहना है। खतरनाक लोग मतलब वो जो खुदा का भय नहीं मानते, उनका न्याय होगा। और इसलिए मैं मैं आप लोगों से यही एक सवाल पूछता हूं, अधर्मी लोग क्या करते हैं? अधर्मी लोग अर्थात जो खुदा का डर नहीं मानते, जो प्रभु का डर नहीं मानते, वो लोग क्या करते हैं? हम कैसे पहचानेंगे ऐसे लोगों को? और इस चीज की सूची में 18 बातें यहूदा अपनी इस पत्री में लिखता है। कितनी बातें? 18 गुण, या गुण नहीं, अगुण। 18 ऐसी गलत बातें हैं जो अधर्मी लोगों के अंदर होती हैं। और अगर आप किसी व्यक्ति के अंदर उस अगुण को देखते हो, उस बुराई को देखते हो, तो आपको उस व्यक्ति से भागने की जरूरत है। आपको उस व्यक्ति के कपड़ों तक को आपको छूने की मन नहीं होना चाहिए। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूं, इस पत्री से अगले हफ्ते भी मैं इसी पत्री से प्रचार करूंगा, दूसरे भाग से। आज मैं एक से लेके सत्रह अठारह तक मैं प्रचार करूंगा और अगले हफ्ते उन्नीस से लेकर पच्चीस तक प्रचार करूंगा। आज पहला भाग है अधर्मी लोगों की पहचान कैसे करें। मेरे पीछे बोलो, अधर्मी लोगों की पहचान कैसे करें। जिन लोगों से आपको भागना है उन लोगों के अगुण, जो बुराइयां हैं, यहां पे लिखी गई हैं। पहचान लो, लिख लो, मन में रख लो और ऐसे लोगों से भागो। दूसरी बात, और ये बात बड़ी कठोर है पर मैं बोलूंगा, हम अधर्मी लोगों में इन बुराइयों को ढूंढेंगे और उनसे बचेंगे। वचन सुनते समय ये भी सोचना, क्या ये बुराइयां कहीं आपके अंदर तो नहीं आ रही हैं धीरे धीरे?
शायद 19 की 19 आपके ऊपर लागू ना हो, लेकिन हो सकता है उसमें से दो चार बातें हैं जो आप, आपकी कमजोर कड़ी हैं, जो आपको अधर्मी लोगों के समान आप, you know, आपको उनकी तरफ खींच रही हैं। कैसे पहचान करेंगे इन खतरनाक लोगों की जिनसे आपको बचना है? और उसकी सूची यहां पर वो बताता है। और सबसे पहला गुण है, वे दूसरों को विश्वास से दूर ले जाते हैं। अधर्मी लोग क्या करते हैं? दूसरों को विश्वास से दूर लेके जाते हैं। मेरे प्रियो, अगर कोई है आपके जीवन में जो आपके विश्वास की ना कद्र करता, ना समझता, उल्टा मजाक उड़ाता और आपके साथ बहुत ज्यादा वाद विवाद करता है कि आप प्रभु के विश्वास से छोड़ दो, तो आपको ऐसे, ऐसे व्यक्ति के साथ उठने बैठने की आवश्यकता नहीं है। ऐसा नहीं कि हम संसार से भागेंगे, ऐसा नहीं कि हम जो विश्वास नहीं करता यीशु मसीह पर उससे बात नहीं करेंगे, लेकिन ऐसे लोगों से दूर रहना है जो आपको विश्वास से दूर लेके जाते हैं। ऐसे लोगों से आपको बचने की आवश्यकता है। यहूदा क्या कहता है? मैं तो तुम लोगों को तुम्हारे उद्धार के बारे में, तीन से, हे प्रियो, जब मैं उस उद्धार के विषय में तुम्हें लिखने का हर संभव प्रयत्न कर रहा था जिसमें हम सब सहभागी हैं, तो मैंने ये लिखना और अनुरोध करना आवश्यक समझा कि तुम उस विश्वास के लिए यत्न पूर्वक संघर्ष करते रहो जो पवित्र लोगों को एक ही बार सदा के लिए सौंपा गया है। वो कहता है कि मैं तुम्हें ना मोक्ष के बारे में, मुक्ति के बारे में लिखने वाला था, लेकिन मेरे मन में प्रभु ने बोझ डाला कि मैं तुम्हें यह सिखाऊं, अपने विश्वास के लिए खड़े रहो। तुम अपने विश्वास में डगमगाने लगे हो। हां, तुमने मोक्ष प्राप्त कर लिया, मुक्ति प्राप्त कर ली, तुम्हारे पाप क्षमा हो गए, लेकिन तुम अपने विश्वास में कमजोर हो रहे हो। तुम अपने विश्वास के लिए खड़े रहो, क्योंकि ऐसे लोग तुम्हारे आगे पढ़ते हैं, क्योंकि ऐसे लोग तुम्हारे मध्य में प्रवेश कर चुके हैं। पढ़िए चार, क्योंकि कितने ऐसे मनुष्य चुपके से आ घुसे हैं जो बहुत पहले से अपराध के दोषी ठहराए जा चुके हैं। वे अधर्मी हैं जो परमेश्वर के अनुग्रह को लुचपन में बदल डालते हैं और हमारे एकमात्र स्वामी और प्रभु अर्थात यीशु मसीह को अस्वीकार करते हैं। मेरे प्रियो, आपको पता भी नहीं चलेगा, आपको विश्वास से भटकाने वाले आपके आस पड़ोस में भी रहते हो सकते हैं। आपको विश्वास से भटकाने वाले आपके ऑफिस में आपके साथ काम करने वाले भी हो सकते हैं। और सुन लो, आपको विश्वास में भटकाने वाले चर्च के लोग भी हो सकते हैं। बहुत बार वार बाहर से नहीं, वार अंदर से होता है। और हमें नहीं पता कौन यहां पर किस मंशा से आता है। हमें नहीं मालूम कौन है यहां पर और किसके विश्वास का क्या दर्जा है। लोग हर, लोग हर तरह की कामना करके चर्च में आते हैं। एक बार तो मुझे याद है, पंद्रह साल पहले यहाँ पे एक आदमी अपनी कंपनियों की, अपनी कंपनी के पर्चे बांटने आ गया, और मैं इंग्लिश चर्च में, मैं हैरान था कि ये सबके हाथ में पीला पीला कागज़ क्या है। वो अपने कंपनी की एडवर्टाइजमेंट करने के लिए पूरे, वो इसी मंशा से आया।
एक बार पार्क में पास्टर अरविंद और मैं, वेल I mean काफ़ी चर्च के लोग थे, एक आदमी हमको मिला सूट बूट पहनकर, उसने बोला आप, मैं यीशु मसीह के बारे में उसने कुछ रुचि दिखाई। उसने बोला आप मंगलवार को आप मिल सकते हो क्या? हमने बोला यही यीशु सुसमाचार को सुनना चाहता है, तो हम तो दोनों चले गए। और वहाँ पहुँचा तो वहाँ वो जो मार्केटिंग नहीं होती आप मेंबर बनाओ वाली कंपनियाँ, वो वो निकला। चर्च में लोग अलग अलग मंशाओं से आते हैं। आपको बहुत ध्यान से चुनना है कौन तुम्हारा मित्र है। आपको बहुत ध्यान से चुनना है कि आप किसके साथ समय बिताते हो। अधर्मी लोगों की पहचान करना सीखो। पहली पहचान, वो आपको विश्वास से दूर लेके जाना चाहेंगे। वो आपको ऐसे तर्क वितर्क देंगे कि आपको लगेगा हाँ यार ये आदमी सही बोल रहा है यार, चर्च वाले तो ठीक नहीं है, वो तो गड़बड़ सिखा रहे हैं हमको। आपको विश्वास से दूर लेके जाते हैं अधर्मी लोग। दूसरा, वे परमेश्वर के अनुग्रह को तुच्छ मानते हैं। परमेश्वर के अनुग्रह, जिस महान दया से उसने हमें माफी दी और उसने हमारे पाप क्षमा किए, उसको वो हल्का समझते हैं। और क्योंकि वो उसको हल्का समझते हैं इसलिए वो लुचपन का अनैतिक जीवन जीते हैं। अनैतिक मतलब जिसमें नैतिकता नहीं होती, जिसमें पाप होता है। इनफैक्ट यहां पर वो दो प्रकार का इमोरैलिटी कर रहे हैं। वो अपने, वो दोषी अधर्मी हैं जो परमेश्वर के अनुग्रह को लुचपन में बदल, वो लुचपन के काम करते हैं और वो अपने शरीर को गलत कामों के लिए इस्तेमाल करते हैं। यदि आप इसको ध्यान से देखेंगे तो चार का बी और आठ का ए, आठ, आठ पढ़िए। शरीर को अशुद्ध करते हैं। क्या मतलब है शरीर को अशुद्ध करना? दो प्रकार से प्रमुख रूप से हम अपने शरीर को अशुद्ध करते हैं। पहला, जब हम सब्सटेंस अब्यूज करते हैं, जब हम नशे में गिर जाते हैं। और दूसरा, जब हम अपने पति या पत्नी को छोड़ शादी के पहले किसी के साथ भी और शादी के बाद अपने पति या पत्नी को छोड़ जब किसी और के साथ हम शारीरिक संबंध बनाते हैं, अपने शरीर को अशुद्ध करते हैं, अपने शरीर के ही खिलाफ हम पाप करते हैं। क्यों यह महत्वपूर्ण है? क्योंकि हमारा शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है। क्योंकि हमें केवल अपनी आत्मा से उसकी आराधना नहीं करनी। रोमियो बारह के अनुसार हम, हमें अपनी बॉडीज, हमें अपने शरीर के साथ प्रभु की आराधना करनी है। अर्थात हमें अपने जीवन भर काम काज करते, उठते बैठते, हम हम चलते फिरते मंदिर हैं। इसलिए जो, जो प्रभु का डर नहीं मानते वो सबसे पहले आपको विश्वास से दूर ले जाएंगे। दूसरा, वो परमेश्वर के अनुग्रह को तुच्छ समझेंगे, हल्का समझेंगे। प्रभु के, आ, आ, प्रभु के अनुग्रह को क्योंकि वो हल्के में लेते हैं, इसलिए वो लुचपन के कामों में, अनैतिक कामों में, गलत कामों में पड़ जाते हैं और आपको भी उन, उन कामों को करने के लिए आपको बोलते हैं, तू चल मेरे साथ, कोई बात नहीं, चल मेरे साथ। और मन में तो है ही पाप, गहराई में तो कहीं ना कहीं वो चीज़ काम करती है और हम उसमें पड़ जाते हैं। मेरे प्रियो, पवित्र रहना मसीही जीवन है और पाप से लड़ना मसीही जीवन है। और क्या करते हैं ये लोग? ये यीशु मसीह का इनकार करते हैं। They reject Jesus. यहां लिखा है ना, और हमारे एकमात्र स्वामी और प्रभु अर्थात यीशु मसीह को अस्वीकार करते हैं। They don't accept. यीशु मसीह प्रभु नहीं है। होगा कोई गुरु महात्मा होगा, मान लिया, प्रभु तो नहीं हो सकता, सच्चा प्रभु तो नहीं हो सकता, इकलौता प्रभु तो नहीं हो सकता। वो यीशु मसीह का इनकार करते हैं। और वो क्या करते हैं? वे अधिकार को इनकार करते हैं। अधिकार मतलब थोड़ा क्लियर नहीं है, ध्यान से सुनना। अधिकार को इनकार करते हैं मतलब वो किसी भी अथॉरिटी को एक्सेप्ट नहीं करते। ना तो वो परमेश्वर की अथॉरिटी को एक्सेप्ट करते हैं क्योंकि वो तो इनकार करते ही हैं प्रभु का, लेकिन वो इन इंसानी अथॉरिटी का भी आदर सत्कार नहीं करते। ना तो वो अपने ऑफिस में अपने बॉस की मानते हैं, ना चर्च, अगर वो चर्च में आ, चर्च में भी ऐसे लोग होते हैं, और ना तो वो चर्च के अंदर चर्च के अधिकारियों के अधिकार को कोई तवज्जो देते हैं। मेरे प्रियो, मैं आपको आज एक बात बताता हूं। बारह साल मैंने सत्संग की सेवा की, सिद्ध होकर नहीं करी। मैं परफेक्ट एकदम हंड्रेड परसेंट सही नहीं था अपनी सेवा में। किसी भी चर्च का कोई भी पास्टर सौ प्रतिशत सिद्ध नहीं हो सकता। वो भी अनुग्रह से बचाया हुआ एक व्यक्ति है जो प्रभु के अनुग्रह से इस सेवा को कर रहा है जो प्रभु ने उसे दी हुई है। आपके पास्टर्स, आपके लीडर्स परफेक्ट नहीं होंगे। हाँ, पास्टर जॉय चले गए, पास्टर सोनू आए, हाँ ये तो बहुत, पास्टर सोनू भी अपने जीवन में कमजोरियों से घिरे हुए व्यक्ति हैं, ठीक उसी प्रकार जैसे मैं था, ठीक उसी प्रकार जैसे हर पास्टर है। आप इसीलिए पौलुस अपनी हर पत्री में अंत में कहता है, मेरे लिए प्रार्थना करो, प्रे फॉर मी, मेरे लिए प्रार्थना करो। इसलिए आपको अपने अधिकारियों को, अपनी अथॉरिटी को सबमिट इसलिए नहीं करना कि वो परफेक्ट है, क्योंकि वो नहीं है। आपको अपने अधिकारियों को इसलिए सबमिट करना है, इसलिए उनकी आज्ञा माननी है, इसलिए उनका आदर करना है क्योंकि वो आपके अधिकारी हैं और प्रभु ने उनको वहां पे ठहराया है। और जब वो कुछ गलत करेंगे वो उनके और प्रभु के बीच की बात है। और यदि वो प्रभु का भय मानने वाले लोग हैं तो जब उन्हें अपनी गलती का एहसास होगा तो उनके अंदर ये साहस होगा कि वो खड़े होकर बोलेंगे हमसे गलती हो गई है। हर फैसला जो एल्डर्स लेते हैं वो उत्तम नहीं होता, उनकी समझ में उत्तम होता है, लेकिन हो सकता है पांच साल के बाद उनको लगे वो फैसला हमारा गलत था। दो तीन महीने पहले मैंने मेरे बारह साल की, दस बारह साल की सेवा की दस बड़ी गलतियां मैंने लिखी थी। मेरे पास्टरीय जीवन की, इस चर्च का पास्टर होकर जो मैंने दस बड़ी गलतियां करी पिछले दस बारह सालों में, मैंने उन सब की एक सूची बनाई। हमने कभी क्लेम नहीं किया, ना आज क्लेम कर रहे हैं कि हम बिल्कुल सही थे, क्योंकि हम कमजोर हैं। हम भी गलत सोचकर, हमारा भी अनुमान, हमारी प्लानिंग गलत हो सकती है, लेकिन प्रभु हमें उसके लिए क्रूस पे नहीं टांगता।
अनुग्रह उपलब्ध है। इसलिए कलीसिया के लोगों को यह जानना बहुत ज़रूरी है, अपने अधिकार की, अपने अधिकारियों की इज्जत करें। आज मैं जा रहा हूं, एक महीने बाद मैं जा रहा हूं। कुंजी की बात बताता हूं, सीक्रेट बात बताता हूं जो नहीं लिखा स्पष्ट बाइबल में, परंतु हर जगह पे बाइबल में हम इस बात को देखते हैं। ध्यान से सुनना, यदि आप पास्टर सोनू की इज्जत नहीं करेंगे, आपके जीवन में आशीषों की कमी होगी। यदि आप पास्टर सोनू को इस चर्च का पास्टर करके स्वीकार नहीं करेंगे और उनको वही आदर देंगे जो आपने मुझे दिया, तो आप अपने जीवन में बरकतों से वंचित रह जाएँगे। ऐसे महान है पास्टर सोनू? नहीं, परमेश्वर महान है, लेकिन परमेश्वर ने एक कमजोर व्यक्ति को यहां पे रखा है ताकि वो कमजोर व्यक्ति परमेश्वर के बल से आपकी सेवा करे। पौलुस कहता है मैं तुम्हारे बीच में आया, डरते कांपते थरथराते तुम्हारे बीच में आया, मैं तो बोल भी नहीं पाता था। कोई, कोई सेवक यहां पर अपनी खूबियों से सेवा नहीं करता, परमेश्वर के अनुग्रह और पवित्र आत्मा की सामर्थ, बुद्धि और बल पाकर वो सेवा करता है। सीख लो, इस सीक्रेट को सीख लो। जो अपने अधिकारियों की इज्जत नहीं कर सकता, जो उनकी अधीनता में नहीं, वो जिंदगी में आगे नहीं बढ़ सकता। Not because कि वो परफेक्ट हैं, बट इसलिए कि तुम्हारी बुलाहट है कि तुम अपने अधिकारियों की इज्जत करो, और अगर नहीं करते हो तो ये अधर्मी लोगों की पहचान है, ये अनगॉडली लोगों की पहचान है जो अपने अधिकारियों को लगातार ठट्ठा करते हैं, उनकी कमियां निकालते हैं, उनकी पीठ के पीछे उनकी बुराइयां करते हैं, उनकी आज्ञाओं को नहीं मानते हैं और अपने आप को उनसे ऊपर रखना चाहते हैं। बात ऊपर या नीचे की नहीं है, बात सिर्फ यही है जिसको जो प्रभु ने करने के लिए बोला है वो व्यक्ति वो करे। पास्टर सोनू की एक सेवा है, मेरी एक सेवा है, सुन लो आपकी भी एक सेवा है, आप अपनी सेवा को करो। आपके अंदर ऐसे गुण हैं जो पास्टर सोनू में नहीं है। इनफैक्ट मैं साफ-साफ देख सकता हूं कि पास्टर मनोवा के अंदर ऐसे ऐसे गुण हैं, कलाएं हैं जो मेरे अंदर नहीं है। इसीलिए हम एक, एक दूसरे पर निर्भर हैं। पास्टर मनोवा को मेरी जरूरत है, मुझे पास्टर मनोवा की जरूरत है। मैंने देखा है अमित और निहाल के अंदर ऐसे ऐसे गुण हैं जो पास्टर सोनू में नहीं है, क्योंकि वो उनसे पांच पांच छह छह सात सात साल छोटे हैं और वो आज के युग के अनुसार जल्दी मोबाइल पे काम कर सकते हैं, कंप्यूटर में जल्दी जल्दी सीख सकते हैं। तो पास्टर सोनू को निहाल की जरूरत है, अमित की जरूरत है, लेकिन अमित को प्रभु की आशीषें पाने के लिए सोनू की जरूरत है।
सब अपने अपने जहां पे प्रभु ने आपको रखा है आदर करो एक दूसरे के स्थान का। सिर्फ यह नहीं कि आप लोग आदर करो पास्टर का, पास्टर आदर करेगा आपका। हम अपने अधिकारियों के अधीनता में रहें अपनी, क्योंकि रिजेक्शन ऑफ अथॉरिटी, अपनी अथॉरिटी को सबमिट ना करना, यह शैतान का काम है। आपको मालूम है पाप कैसे हुआ? आज दो घंटे दोपहर दिल्ली में शैतान के बारे में बात, मैं कुछ और काम करने, वहां शैतान की बात चल रही थी। शैतान कैसे काम करता है, शैतान आया कहाँ से, कैसे आया, वो क्या करता है, खूब सारी बात चल रही थी। शैतान ने अपने स्थान पे टिके रहना उत्तम ना समझा, परंतु शैतान ने परमेश्वर के स्थानों, यहाँ पे लिखा हुआ है एक्चुअली छह में लिखा हुआ है, छह में देखिए, हाँ, उन्होंने अपने पद में टिके रहना मुनासिब ना समझा। क्यों? क्योंकि जो शैतान था उस समय शैतान नहीं था, उस समय स्वर्गदूत था, वो परमेश्वर के भी ऊपर के स्थान को ग्रहण करना चाहता था और वो प्रभु की अथॉरिटी को रिजेक्ट कर चुका था। मैं सबसे बड़ा स्वर्गदूत हूं तो मैं परमेश्वर से महान भी तो हो ही सकता हूं। उसने अथॉरिटी को रिजेक्ट किया। जब आप अथॉरिटी को रिजेक्ट करते हो ना, आप अपने स्थान को भी रिजेक्ट करते हो और उसके फलस्वरूप आप उससे भी नीचे गिर जाते हो, जैसे शैतान के साथ हुआ। उसका जो स्थान था उसको उससे बड़ा स्थान चाहिए था, उसका फल क्या निकला? बोलो मुझे, क्या निकला फल? वो अपने स्थान से भी नीचे गिर गया। आप समझते हो कितना नुकसान है आपका यदि आप अपने जो भी आपकी, यदि आप बच्चे हो, नौजवान हो, तो आपके माता पिता का यदि आप आदर नहीं करते हो, यदि आप ऑफिस में अपने बॉस का आदर और उनकी आज्ञा को नहीं मानते हो, यदि आप चर्च में अपने अपने पास्टर पर भरोसा नहीं करते हो और लगातार उनके अंदर कमियां त्रुटियां निकालते हो, जो स्थान आपका है आप उससे भी नीचे गिर जाएंगे। मैंने बहुत बड़ी अंदर की बात आपको बताई है। अगर आप बुद्धिमान बनना चाहते हो तो वचन को ध्यान से सुनो, विश्वास करो जो प्रभु का आत्मा यहां से बोल रहा है आपको। अधर्मी लोग अथॉरिटी को रिजेक्ट करते हैं, फिर वे धार्मिक बातों को तुच्छ जानते हैं। परमेश्वर की बातों को, उपवास प्रार्थना करना, बाइबल पढ़ना, चर्च में आना, संगति में रहना, सेवा करना, इन सारी जो कुछ भी अच्छी बात है वो उसको तुच्छ जानते हैं, उसका मजाक उड़ाते हैं। वे बिना ज्ञान के बात करते हैं, वो बोलते बहुत हैं, बट जिस जिस विषय के बारे में वो डिस्कस कर रहे हैं उस विषय के बारे में उनको नॉलेज नहीं है। ये I think हाँ दस में लिखा हुआ है। दस में क्या लिखा है? हाँ, समझते नहीं है लेकिन निंदा करते हैं, बोलते हैं। उस जील विदाउट नॉलेज, उनके अंदर जील है, जोश है, जुनून है, इसलिए बड़ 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 बहुत कुछ बोलेंगे, परंतु उसके बारे में नॉलेज उनको नहीं है। वे धन के लिए लालची होते हैं। जब मैंने प्रचार शुरू किया था, मैंने आपसे कहा था अधर्मी लोगों के अगुण देखने वाले हैं। हो सकता है आपके अंदर सारे अठारह अगुण ना हो, पर हो सकता है दो चार ऐसे होंगे जिनसे आप जूझते हो। शायद आप और मैं बार बार इस पाप से जूझते हैं। हम धन के लालची हैं, हमें पैसा चाहिए, हम बहुत प्यार करते हैं पैसे को और हम कुछ भी करेंगे। आत्मा का आदान प्रदान, आत्मा की खरीद फरोख्त करने, मतलब अपनी आत्मा को भी हम सेल पे लगा देते हैं क्योंकि हमें पैसा चाहिए। क्या पैसा कमाना गलत बात है? बल्कि जिम्मेदारी है, पैसा कमाओ, अपना घर चलाओ, गलत नहीं है। क्या अमीर होने की कामना करना गलत है? बिल्कुल गलत नहीं है। लेकिन क्या अमीर होने की धुन में पागल हो जाना गलत बात है? गलत ही नहीं है, अनर्थ है, क्योंकि वो आपको नाश कर देगा। क्योंकि प्रभु ने कहा कोई भी मनुष्य दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता। या तो पैसा आपका स्वामी बना लो और चल पड़ो उस रास्ते पर, और फिर जब ठोकर लगेगी, पैसा पाने के बाद जब ठोकर लगेगी, जब पैसा पाने के बाद जब अशांति होगी, तब प्रभु के पास आओगे। और या फिर आज पैसे को अपना गुलाम बना लो और कमाओ पैसा, करो मेहनत, करो बिजनेस, जो करना है करो, अप, अपनी आत्मा को ना बेचो। किसी ने कहा पैसा बहुत अच्छा गुलाम है बट बहुत भयंकर खतरनाक स्वामी है। पैसा बहुत अच्छा गुलाम है, बहुत अच्छा दास है, लेकिन स्वामी बना दिया उसको तो वो बहुत खतरनाक है। आज आपको और मुझको ज़रूरत है हम पैसे को अपना गुलाम बनाएं। गुलाम से हम क्या करवाते हैं? जो मर्जी कराएं गुलाम से, राइट? पैसे को हम इस्तेमाल करेंगे परमेश्वर की महिमा के लिए। अगर पैसे को गुलाम बनाया नो प्रॉब्लम, लेकिन अगर पैसे के गुलाम बन गए प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम। क्या लिखा है यहाँ पे? ग्यारह के अंदर लिखा होगा। क्या लिखा है ग्यारह में? कोई पढ़ो। उन्होंने लालच किया। पैसों के विषय में बोलते ही रहते हैं, हम प्रचार करते रहते हैं, तो आपको ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो अधर्मी लोग होते हैं वो धन के लालची होते हैं। फिर उनके प्रेम में धोखा होता है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ध्यान से सुनना। उनके प्रेम में धोखा होता है, क्या समझते हैं आप इससे? अधर्मी लोग, बुरे लोग, उनके प्रेम में धोखा होता है। मतलब जो प्रभु का डर नहीं मानते और जो आपके जीवन का हिस्सा बने हुए हैं, आपके इर्द गिर्द रहते हैं, वो आपकी सभाओं में आएंगे, आपके घरों में आएंगे, आपके बर्थडे और एनिवर्सरी में आएंगे, आपके घर में खाना खाने आएंगे। आप भी उन्हें बड़ी खुशी से खाने खाने पर बुलाओगे, गले लग के उनका स्वागत करोगे और वो तुम्हारे घर में आके खाना खाएंगे, पर तुम्हारी बुराई उनके मन की कामना होगी। वचन पढ़ लेते हैं फिर और समझ में आएगा। पढ़िए बारह। ये मनुष्य समुद्र तल की छिपी चट्टान तो है, चट्टान है जो तुम्हारे प्रीति भोजों में, मतलब फंक्शन जो हम करते हैं, बटर चिकन बनाया, सब्जी बनाई, साग बनाया, तुम्हारे प्रीति भोजों में तुम्हारे साथ नी नी धड़क खाते पीते हैं तुम्हारे साथ ये लोग।
केवल अपना ही ध्यान रखते हैं, लेकिन मतलब ये ऐसे लोग हैं मेरे प्रियो, आपको पहचानना है क्योंकि ये लोग आपके साथ उठते बैठते हैं। अब मैं नहीं कह रहा हूं कि वो चर्च के हैं, लेकिन हो भी सकते हैं, और डेफिनेटली आपके समाज, आस पड़ोस और आपके ऑफिस के लोग तो होंगे ही, कुछ रिश्तेदार भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है जो आपको प्रभु से दूर लेके जाना चाहता है, लेकिन उसने आपके साथ ऐसी मित्रता बनाई हुई है, समय बीतते जा रहा है और आप प्रभु से दूर होते जा रहे हो, और धीरे धीरे आपका मन वो प्रभु से दूर कर रहा है। क्यों? क्योंकि आपका आज आपका कल तय करता है, आपके आज की संगति आपका कल का भविष्य तय करती है। और क्योंकि वो उनके प्रेम में धोखा है, वो स्वार्थी होते हैं, वो आपका फायदा उठाएंगे, वो आपका फायदा उठाएंगे। वे सिर्फ बात करते हैं लेकिन कुछ कर नहीं सकते हैं। क्या लिखा है? वो गर, गरजते हुए बादल हैं, ऐसे लिखा है। निर्जल बादल क्या होता है? इधर देखो सारे, सब लोग थक तो नहीं गए? वो निर्जल बादल हैं। क्या मतलब निर्जल बादल? ऐसे बादल जिनमें पानी, बताओ कौन सी कहावत है? बातें बड़ी बड़ी करते हैं लेकिन वो कुछ कर, और हम क्या करते हैं? उनकी बातों से बड़े इंप्रेस हो जाते हैं। उनकी बातों से उन, कोई हमें आया, हमारे घर पे आया, सूट बूट पहन के आया, एक लैपटॉप जैसा बैग लेके आया, उसमें लैपटॉप नहीं है भाई हमें, क्योंकि लैपटॉप का बैग है, भरा सा लग रहा है, उसके अंदर शायद फाइलें होंगी। भाई लैपटॉप लेके आया था वो, हम, उसने कुछ पर्चा निकाला और उसने हमको बताया आप इतने मेंबर बनाओगे तो आपको इतने पैसे बन जाएंगे। मेरे प्रियो, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं, हमारे Yeshu Naam Satsang के लोगों को मैं ऐसे जानता हूं जो ये मेंबर बनाना और ऐसे ऐसे लोगों की बातों में पढ़कर जिन्होंने लाखों रुपए बर्बाद कर दिए हैं। मैं जानता हूं कईयों को बचाया है ऐसे लोगों को। बड़ी बड़ी बातें करते हैं, उनका एक रुतबा है, एक झूठा रुतबा है। क्यों? बादल है ना, दिखता तो है बादल, बहुत सुंदर है, बहुत बड़ा है, अंदर पानी नहीं है। और इसलिए उनकी बातों में कुछ इंप्रेशन तो होती है, हम उनकी बातों में जल्दी से आ जाते हैं क्योंकि उनको अच्छा बोलना आता है। मेरे प्रियो, शैतान ने बहुत बोला यीशु मसीह को, बहुत सारे वचन भी बोले, बड़ी बड़ी बातों को सुनकर उनके उनके पीछे लग जाना और अपना बाद में नुकसान करवा लेना। मैं एक ऐसे इंसान को जानता हूं जो लिटरली एक, एक अच्छे खासे किराए के पक्के घर में रहता था, उसकी नौबत ऐसी आ गई कि वो झोपड़ी में रह, उसको रहना पड़ा, झोपड़ी में। ये मेंबर बनाने वाला जो काम है। हमारे पंजाब की कई ऐसी कलीसियां हैं जहां पर बीज बोने के नाम पे लाखों रुपए इकट्ठे किए जा रहे हैं, और ऐसे मूर्ख लोग हैं जिनके बारे में बहुत जानता हूं। और, और मेरे को बैंगलोर से फोन आया, एक आंटी जाना चाहती है बीज बोने के लिए। मैंने बोला आंटी आप सोने की कुछ ना कुछ अपने घर में कर लो, वहां मत देना। हम जान, अंदर से जानते हैं कि धंधा क्या है।
और ऐसे कुछ मूर्ख लोग, मैं नहीं मानता प्रभु की दया से सत्संग में नहीं होंगे, पर अगर आप लोगों का मन ललचाता है हम भी जाएँगे बीज बोने, बच के रहो, क्योंकि बड़ी बड़ी बातें तो करते हैं लेकिन उनके अंदर कुछ नहीं है, उनके अंदर कुछ नहीं है। उनका उनका भगवान लिखा है, उनका पेट है, वचन में लिखा है। वो केवल अपना, अपनी जेबें, अपना घर बटोरने के लिए। आज शाम को मेरी बात हुई, सुबह 12 बजे चर्च के बाद एक बहन से बात हुई, अमेरिका से फोन आया, पंजाबी लड़की है। उसने आज तक पूरे अमेरिका में उस झूठे प्रचारक को घुसने नहीं दिया। वो पैसा खर्च करती है, जगह जगह जाती है, क्योंकि वो उस इंसान से लुट चुकी है जिसको आप सब अच्छे से जानते हो, मैं नाम नहीं लूंगा। अमेरिका में उसने घुसने नहीं दिया उसको, जगह जगह उसका पर्दाफाश किया। मुझे अंदर से कहानियां पता है मेरे प्रियो, बच के रहो ऐसे लोगों से जो प्रभु के अनुग्रह को बेचते हैं इंटरनेट पे। मूर्ख मत बनो, मूर्ख मत बनो। बीज बोने के नाम पे पैसे बर्बाद मत करो। सिर्फ बातें करते हैं बड़ी बड़ी, लेकिन उनके अंदर कुछ नहीं है। वो किसी को आशीष नहीं दे सकते हैं। कैसे पता? वचन में क्या लिखा हुआ है? ये मनुष्य समुद्र तल की छिपी चट्टान तो हैं, जो तुम्हारे प्रीति भोजों में तुम्हारे साथ निधड़क खाते पीते हैं, केवल अपना ही ध्यान रखते हैं। निर्जल बादल हैं जिन्हें हवा उड़ा ले जाती है। फिर क्या लिखा है? पतझड़ के फलहीन वृक्ष हैं। पतझड़ के फलहीन वृक्ष। क्या कोई पतझड़ का फलहीन, बिना फल का वृक्ष क्या आपको फल दे सकता है? आपकी झोली में कभी गिरेगा फल ऐसे पेड़ से? तो अधर्मी लोग चाहे बातें बहुत बड़ी बड़ी करें, वो एक ऐसे ऋतु के पेड़ हैं जिनके अंदर कुछ भी फल नहीं है। फल तो बहुत दूर की बात, यदि बारिश आए उसके नीचे खड़े होके अपने आप को बचा भी नहीं सकते। यदि धूप आए उसके अंदर, उसके नीचे खड़े होके आप अपने आप को धूप से भी बचा नहीं सकते। बहुत गर्मी है तो उस पत-, पतझड़, पतझड़ वाले पेड़ में हवा तक नहीं चल रही है जो कम से कम थोड़ी ठंडी हवा मिल जाए। मेरे प्रियो, बच के रहो। और तेरहवीं उनकी खूबी क्या है? उनके पास मकसद या दिशा नहीं होती। आगे क्या लिखा हुआ है इसी के अंदर? वे पतझड़ के फलहीन वृक्ष हैं जो दो बार सूख चुके हैं और जड़ से उखड़ गए हैं। समुद्र की प्रचंड लहरें हैं जो फेन के समान अपनी लज्जा उलझाते हैं। डावां डोल तारे हैं, भटके हुए तारे हैं। इधर देखो सारे, ये जो भक्तिहीन लोग हैं ये क्या है? डावां डोल तारे, भटके हुए तारे। सारे बोलो भटके हुए तारे। क्या मतलब है इसका? तारा तो है लेकिन भटका हुआ है। क्या मतलब? ये ऐसे लोग हैं जो अपने जीवन के पथ से, जो प्रभु ने मकसद उनको दिया था, उससे वो भटक चुके हैं। अब आप बुद्धिमान हो, मुझे बताओ, अगर आप भटके हुए तारे के पीछे चलोगे, भटके हुए लोगों के पीछे चलोगे तो आपको क्या हो जाएगा बताओ? हम भी भटके हुए हो जाएंगे। निकल निकल के बात आ रही है सामने। संगति को प्रेम करो, संगति को प्रेम करो, संगति में लगे रहो, प्रभु को, प्रभु क्या भय मानने वाले लोगों से दोस्ती करो, दुनियादारी के लोगों से बच के रहो, मिलो जुलो, उठो बैठो, सब कुछ करना है, पर बुद्धिमानी के साथ, समझदारी के साथ। वो हमारे जीवन को नहीं चलाएंगे, बल्कि प्रभु चाहेगा तो हम उनके जीवन को चलाएंगे, मतलब हम उन्हें सही रास्ता दिखाएंगे। फिर वे बड़बड़ाते हैं और गुस्सा करते हैं, लड़ाई कर, लड़ाई करते हैं, झगड़ा करते हैं। इसलिए हर छोटी बात पे झगड़ा करना, गालियां निकालना, धक्के मारना, क्या बोलते हैं, हाथापाई करना, ये प्रभु के गुण नहीं है। वे बड़बड़ाते हैं, मतलब कंप्लेन करते हैं, कमियां निकालते हैं। और आगे वे हमेशा आलोचना करते हैं, हमेशा कमियां निकालेंगे, हमेशा कुछ ना कुछ, आज ऐसा नहीं हुआ, आज पास्टर साहब ने ऐसा क्यों बोल दिया, आज चर्च में चाय में चीनी कम थी, आज हमारी चादरें बड़ी गंदी थी, आज ये लाल चादर में झाड़ू नहीं लगाई। कमियां, लगातार कमियां निकालते हैं। एक महीना खाना, अरे भाई अच्छा खासा पैसा आ गया था खाना बनाने के लिए, एक दिन भी रोटियां नहीं खिलाई, रोज हमको चावल खाने पड़े। ये ये हंसने की बातें नहीं है। जब हम कंप्लेन करते हैं, ये प्रभु का आत्मा नहीं है, क्योंकि प्रभु का आत्मा धन्यवाद देता है, बड़बड़ाता नहीं है, कंप्लेन नहीं करता, आलोचना नहीं करता, झगड़े उत्पन्न नहीं करता छोटी सी बात के पीछे। धन्य है वे जो मेल मिलाप करवाते हैं, वो परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे। और क्या करते हैं, वे अपने गलत काम को पूरा करने में अड़े रहते हैं, मनमर्जी, ये सब लिखा है वचन के अंदर। और वे घमंड करते हैं, घमंड करेंगे अपनी उपलब्धियों का, छोटी मोटी उपलब्धियां जिनका ज़्यादा फर्क भी नहीं पड़ता, बट उसकी बड़ी वो उपलब्धि का बहुत बहुत घमंड करेंगे, अपनी शक्ल सूरत का, अपने बच्चों का, अपनी <coughs> जो कुछ उन्होंने ज़िंदगी में हासिल किया है। और कभी-कभी तो टोटल बिल्कुल बोगस घमंड करते हैं। ऐसे लोगों से मिले हो आप जिन्होंने कभी कुछ भी ज़िंदगी में हासिल नहीं किया, लेकिन उनका बिल्कुल बिल्कुल ज़ीरो खोखला घमंड होता है, बट करते हैं घमंड। अठारहवां, ये, ये लास्ट है, वे चापलूसी करते हैं और लाभ के लिए झूठ बोलते हैं, अपने लाभ के लिए झूठ बोलते हैं। मेरे प्रियो, जीवन के सफ़र में हमारे साथ गलत हो जाता है, हमारे बटुए, हमारी चेन, हमारा फ़ोन और पता नहीं क्या कुछ छीन लिया जाता है, उसमें तो बड़े सतर्क रहते हैं। उसी प्रकार हमारे आत्मिक जीवन के सफ़र में हमें विश्वास से भटक भटकाने वाले लोग बहुत हैं और उनके साथ हम कंधे से कंधा रोज़ मिलाते हैं, क्योंकि हमें दुनिया में जीना है। पर अगर हम अपनी आत्मिक आंखों को खोल के नहीं रखेंगे और अपने आप को आत्मिक ज्ञान से नहीं भरेंगे और दुनिया को आत्मिक नज़रों से नहीं देखेंगे, तो हम भट-, भटकाने, भटके हुए लोग हमें भटकाएंगे और हम भटक जाएंगे, या फिर हम बहुत कमज़ोर रह जाएंगे, हम फलहीन हो जाएंगे, हम प्रभु में होकर प्रभु के नाम पे कुछ कर नहीं पाएंगे, यहाँ तक कि प्रभु का आनंद भी हमें नहीं मिलेगा।
मैं नहीं चाहता आपके साथ ऐसा हो। ऐसे लोगों का न्याय क्या होगा? बाइबल में लिखा है, ऐसे लोगों का न्याय क्या होगा? वे नाश हो जाएंगे और अनंत आग की सजा भोगेंगे। ये यहूदा की पत्री में लिखा हुआ है, पांच में, सात के दूसरे भाग में और चौदह पंद्रह में, वे नाश हो जाएंगे और अनंत आग की सजा भोगेंगे। हमें क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए आपको? एक ही बात है, अपनी संगति बुद्धिमानी से चुनो। अपनी संगति बुद्धिमानी से चुनो। Choose wisely. इस बात का जवाब दो अपने मन में, जो मैं आपसे पूछ रहा हूं, चार सवाल। आपके मित्र कौन हैं? आपके दोस्त कौन हैं? आपके सलाहकार कौन हैं? Who are your advisers? आपके सलाहकार कौन हैं? आपके शिक्षक कौन हैं? आपके टीचर कौन हैं जो आपको बताते हैं ये कर, ये मत कर, ये गलत है, ये सही है? कौन है आपका टीचर? और चौथा, अपना सबसे ज़्यादा टाइम किसके साथ बिताते हो जब आपको टाइम मिलता है? किसके पीछे भागते हो? Who do you love for? What is your most, the longing that you most crave for? किसके साथ आप सबसे ज़्यादा समय बिताते हो? यीशु मसीह हमारे पापों के लिए मारा गया और उसने आपको एक नया परिवार दिया है, कलीसिया का परिवार दिया है, विश्वासियों की नई संगति उसने आपको दी है। हम उसकी वैल्यू करें, हम उसकी कद्र करें, विश्वासियों के साथ संगति में बने रहें। ठंड के मारे आने वाले दिनों में अब फरवरी में चर्च चलेंगे, बहुत ठंड होती है, ऐसा ना करें। अभी तो ठंड कुछ नहीं है, ठंड बढ़ने वाली है, पर चर्च आना मत छोड़ना। आ जाओ ठंड में, शॉल ओढ़ के आ जाओ, संगति में बने रहो, लगातार चर्च आओ, अपने अपने होम ग्रुप में, अपनी अपनी बाइबल स्टडी में लगातार जाओ। एक बात मैं आपको घुटनों पे होकर, हाथ जोड़कर, गिड़गिड़ाकर मैं आप लोगों को बोल सकता हूं, अपने जीवन में एक मेंटर रखो, एक मेंटर रखो अपने जीवन में। मेंटर कौन? आपका अगुवा एक होना चाहिए। वो पास्टर सोनू सबके नहीं हो सकते, दो सौ लोगों को पास्टर सोनू मेंटर नहीं कर सकते, पाँच छः सात आठ को कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। चर्च में आपस में आपको मेंटर ढूंढना है और किसी ऐसे व्यक्ति की अधीनता में आ जाओ। पता है, अधीनता बहुत अच्छी जगह है, किसी के अंडर रहना बहुत अच्छी जगह है, सुरक्षा है वहां पर। खतरा आएगा ना, वो आपको बचा लेगा। अपने मालिक बन, मत बनो, अपनी बुद्धि पर मत चलो, मेंटर के अधीन रहो। जीवन में कुछ करने से पहले सुझाव लो, और सुझाव को सुनो जब दिया जाता है। मनमर्जी कर मत करो, आप अपने लिए बेस्ट नहीं कर सकते हो। परमेश्वर आपके जीवन में आपके अच्छे मित्रों के द्वारा आपसे बात करेगा। टेक योर डिसीजन, सोच समझकर, प्रार्थना करके, बुद्धिमानी के साथ अपने फैसलों को लो। अगला बड़ा प्रैक्टिकल है, सोशल मीडिया और असली जिंदगी का संतुलन बना के रखो। अगर संतुलन बिगड़ चुका है, सोशल मीडिया से निकल जाओ, निकल जाओ। सोशल मीडिया क्या होता है बताओ, आपको ज़्यादा पता होगा, बताओ क्या होता है सोशल मीडिया? Facebook, ट्विटर और इंस्टा और स्नैपचैट, ये चीजें तुम्हें नष्ट कर रही हैं। अगर संतुलन इतना बिगड़ चुका है कि तुम्हारी आत्मा सेल पे लगी हुई है, निकल जाओ, बंद कर दो, डिलीट कर दो उस अकाउंट को। जब बुद्धि आ जाएगी तब दोबारा आ जाना। जब आप दिन में केवल 8-10 मिनट थोड़ा देख लो, दैट्स इट. लेकिन जब प्रसिद्ध होना चाहते हो, वीडियो पे वीडियो, वीडियो पे वीडियो, गंदे गंदे गाने, कभी-कभी तो प्रभु के गानों पर एक्टिंग, सज संवर के प्रभु के गानों पर नाचा जा रहा है, लेकिन साफ पता लग रहा है हुलिये में, शरीर के हिलने डुलने में, आंखों के मटकने में साफ पता चल रहा है इसमें खुदा का कुछ भी नहीं है। शायद उस समय गाना मिला नहीं होगा फिल्मी वाला, तो चलो यही चला देते हैं। निकल जाओ। इन, इन ये बातें गंदी नहीं है, सोशल मीडिया बुरा नहीं है, लेकिन जब आप गुलाम बन चुके हो, प्रसिद्ध होना है मुझे, फेमस होना है मुझे, और आजकल लोगों को नया जोश चढ़ा है, यूट्यूबर बनना है, पैसे कमाने हैं, और फिर बाइबल पढ़े को 4 महीने हो गए, लेकिन 4 महीने में बहुत सारी वीडियोस डल रही हैं, बराबर 500 लोगों को मैसेज जा रहा है, मुझे लाइक करो, मुझे सब्सक्राइब करो। क्रेजी, पागल हो चुके हैं। लाइक करो, सब्सक्राइब करो। अनपढ़ लोगों को भी बोलना आ गया है, लेकिन हर कोई बच्चा बच्चा सीख गया है, सब्सक्राइब करो। क्या कहना चाहता हूं मैं, हम पागल हो चुके हैं, प्रसिद्ध होना चाहते हैं और पैसा कमाना चाहते हैं। ये दो ही हो सकती हैं। टाइम पास करने के लिए आपको सोशल मीडिया ही मिला है। चर्च में आपको आए महीने हो गए और इतना टाइम है कि आप दिन में चार-चार वीडियोस आपकी चढ़ रही हैं, और वीडियो चढ़ने के पहले खूब तैयार सूट बूट पहन रहे हैं भाई लोग हमारे, तैयार होकर के। वो जो 45 मिनट तैयार होने में लगाए, अगर 4.5 मिनट की प्रार्थना भी की है तो बताओ। इसलिए जो मैं जिस तरह से बातें आज कर रहा हूं, ऐसा कोई प्रचारक कर नहीं सकता, ना करना चाहिए, पर मैं एक प्रचारक होके नहीं बोल रहा हूं, मैं ये, ये चर्च छोड़ के जा रहा हूं, इसलिए मैं एक अधिकार के साथ इस भाषा का प्रयोग कर रहा हूं और आपके साथ बात कर, क्योंकि मेरे पास अधिकार है, मैंने 12 साल दिए हैं इस चर्च में, मेरे पास राइट है ये बोलने का। इसलिए मेरे साथ सहना, मैं, अगर मैं ज़्यादा उत्तेजित हो रहा हूं तो उसके पीछे एक दर्द है। जब आपके जीवन को मैं हल्का होते हुए देखता हूं तो दिल रोता है, और इसीलिए मैं ऐसा कुछ भी वचन उठा के नहीं बोलता हूं।
सोचा, समझा, प्रभु क्या बोलूं? मैं यहूदा के दूसरे भाग में प्रचार करने पर, सत्रह से मेरा प्रचार शुरू था। फिर मुझे लगा नहीं, इसमें बहुत कुछ है यहूदा में, चलो सब कुछ सिखाएंगे। फिर मैंने नया वचन सुबह चार बजे उठ के ये वचन बनाया है आज का। मेरा अगले हफ्ते का वचन बहुत पहले से तैयार है। इसलिए प्रभु ने कुछ बातें जो मैं, जो मेरे दिल में है, एक आत्मिक पिता होने के नाते मैं आपको ये बातें बोल रहा हूं, जो बातें मैंने आपको आज बोली हैं। इसलिए आप आपकी संगति चुनो बड़े बुद्धिमानी से। उसके अंदर सोशल मीडिया भी आता है। अगर सोशल मीडिया आपको नष्ट कर रहा है तो मैं, मैं कहूंगा कि ये भी ठीक है, आप बटन वाला फोन ले लो। अगर ये आपको नर्क की ओर लेके जा रहा है तो इसको ईंट लेके फोड़ दो। एक पहले की, पहले के जमाने वाला फोन ले लो, बात कर सकते हो, मरोगे नहीं, कुछ नहीं होगा। क्योंकि आजकल बच्चे बच्चे तक इसमें पागल हो चुके हैं। आने वाले युग का और इस युग की सबसे बड़ी, सबसे बड़ी बुराई बन चुका है ये फोन। कई लोग तो चर्च में टिक के नहीं बैठ सकते बिना अपना फोन पंद्रह बार देखे। इसलिए मेरे प्रियो, अपनी संगति को ध्यान से चुनो और बैलेंस बना के रखो। कोई जरूरत नहीं है फोन तोड़ने की और कोई जरूरत नहीं है अपना अकाउंट डिलीट करने की, बट बुद्धिमान बनो। आठ दस मिनट एक दिन में काफी है। मुझे पता नहीं आपके टाइम के बजट में इतना टाइम निकलता कहां से है, जबकि आप में से तो कई लोग बारह बारह घंटे नौकरी करते हैं, उसके बाद भी इतना टाइम है। अनबिलीवेबल, क्या मैनेजमेंट स्किल्स हैं आपके पास। इसलिए अपनी संगति को ध्यान से चुनो। और अंत में आखिरी बात, actively run away from the kind of people that we have discussed. जिन लोगों, ऐसे लोगों की जिनके, जिनकी हमने चर्चा की है, ऐसे लोगों से भागो, ऐसे लोगों से भागो। कैसे लोगों से भागना है? हिंदी पढ़नी आती है सबको? काफियों को आती होगी, पढ़ते हैं। हमें कैसे लोगों से भागना है? पढ़ो। वे दूसरों को विश्वास से दूर ले जाते हैं, प्रभु के अनुग्रह को तुच्छ समझते हैं, अनैतिक जीवन जीते हैं, यीशु मसीह का इनकार करते हैं, अथॉरिटी का इनकार करते हैं, धार्मिक बातों को तुच्छ जानते हैं, बिना ज्ञान के बहुत कुछ बोलते रहते हैं, धन के लालची होते हैं, उनके प्रेम में धोखा होता है, वे स्वार्थी होते हैं, वे सिर्फ बात करते हैं लेकिन कुछ कर नहीं सकते हैं, वे किसी को आशीष नहीं दे सकते हैं, उनके पास मकसद या दिशा नहीं होती है, वे बड़बड़ाते हैं और लड़ाई झगड़े करते हैं, वे हमेशा आलोचना करते हैं, वे गलत काम को पूरा करने में अड़े रहते हैं, वे घमंड करते हैं, वे चापलूसी करते हैं और लाभ के लिए झूठ बोलते हैं। ऐसों का अंत क्या होगा? नाश हो जाएंगे और अनंत आग की सजा भोगेंगे। हमें क्या करना चाहिए? बुद्धिमानी से अपनी संगति को चुनना है। मैं मानता हूं प्रभु ने आपसे बात की है, और जो बात प्रभु ने आपसे की है ना, उसको करना ज़रूर। याकूब में लिखा है, वचन के सुनने वाले नहीं, वचन के करने वाले बनो। और अगर केवल सुनते हो और करते नहीं हो तो अपने आप को धोखा देते हो। ठीक उसी प्रकार जैसे आप आईने में गए, आपने अपना चेहरा देखा, चेहरे पर गंदगी लगी हुई है और वो देख ली आईने में, पर चेहरा साफ नहीं किया। ऐसा कोई करता है? उसी प्रकार जब आप वचन सुनते हो, आपकी गलतियां सामने आती हैं, आपका पाप सामने आता है और प्रभु का अनुग्रह भी सामने आता है कि प्रभु आपके हर पाप को माफ़ करने को तैयार है। प्रभु आपसे बहुत प्रेम करता है। अगर आप में से कोई है जो आज चार सालों के बाद चर्च में आया है, प्रभु आपसे उतना ही प्रेम करता है जितना वो मुझसे करता है, क्योंकि मैं रोज़ आता हूँ। प्रभु आपसे भी उतना ही प्रेम करता है। ये अच्छी बात नहीं है? अच्छी बात है ना? जो चर्च में रोज़ आता है प्रभु उससे बहुत प्यार करता है, बट जो आज चार साल के बाद चर्च आया प्रभु उससे भी उतना ही प्यार करता है। हालेलुया। क्यों ना हम भी बदले में प्रभु से प्रेम करें। हालेलुया। प्रभु अगर हमारे जीवन में है तो हमारा जीवन खूबसूरत है। सारे बोलो, जिंदगी खूबसूरत है, जिंदगी खूबसूरत है। ए मसीहा, ए मसीहा, आगे क्या है? जिसके पास तू है। हालेलुया। सब खड़े हो जाएं इस।